नमस्कार, जय श्री कृष्णा। मैं Rakesh Shivani Astro channel में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। और जैसा कि आप लोगों को मालूम है कि हम लोगों ने ज्योतिष ज्ञान के नाम से एक सीरीज स्टार्ट की है और उसके अंदर में बहुत सारे नियम बता रहा हूं आपको ज्योतिष के, जो बहुत जरूरी हैं, जिनको आप अप्लाई करेंगे तो कुंडली के अंदर परीक्षण करना आपके लिए बहुत सिंपल हो जाएगा। तो ज़्यादा समय वेस्ट ना करते हुए वो नियम मैं बताना स्टार्ट करता हूँ आपको। सिंपल नियम है, सब शास्त्रों के नियम हैं, कोई भी नियम ऐसा नहीं है जो अपने आप से बनाया हुआ हो, शास्त्रोचित हैं। इसलिए इन नियमों को बहुत ध्यान से सुनिए और बहुत ध्यान से इनको इम्प्लीमेंट कीजिए, आपको हंड्रेड परसेंट सफलता मिलेगी। ये मैं आपको बता चुका हूं कि कोई भी दशा का स्वामी, कोई भी दशा जिसकी ग्रह की अंतरदशा चल रही है या जिस ग्रह की महादशा चल रही है, अगर वो कुंडली के अंदर बलवान है, कुंडली में बलवान कैसे देखते हैं? कुंडली में बलवान देखते हैं कि वो केंद्र त्रिकोण में बैठा हो, लाभ भाव में बैठा हो, या शुभ ग्रहों से ग्रस्त हो, शुभ कतरी में हो। इस तरीके से हम लोग देखते हैं कि कैसा ग्रह बलवान है, क्या है कुंडली के अंदर। तो अगर कोई ग्रह कुंडली में बलवान है, हमें लगता है कि उसकी पोजीशन भी अच्छी है, वो अच्छे ग्रहों का स्वामित्व रखता है, अच्छे ग्रहों से ग्रस्त है, और वो अगर गोचर में अपनी स्व राशि में, मित्र राशि में, उच्च राशि में यदि गोचर कर रहा है, गोचर में, तो लगन से जिस भाव में गोचर कर रहा है उस भाव में शर्तिया वृद्धि होती है, उस भाव की हंड्रेड परसेंट वृद्धि होती है। मान लिया वो लगन से चौथे भाव में वृद्धि कर रहा है तो सुख की वृद्धि होगी, प्रॉपर्टी की वृद्धि होगी, मकान दुकान की वृद्धि होगी, वाहन की वृद्धि होगी। ये नियम बड़ा इंपॉर्टेंट था। इसी के विपरीत दूसरा नियम था, उसमें यह था कि कुंडली में कोई ग्रह बलहीन हो, कमजोर है, उसकी दशा आ गई और वो अपनी नीच राशि में या शत्रु राशि में गोचर कर रहा है या सूर्य से अस्त हो जा रहा है, तो वो लगन से जिस भाव में गोचर कर रहा है उस भाव की हानि होगी। अगर वो लगन से छठे भाव में गोचर कर रहा है तो रोग बढ़ेंगे, ऋण बढ़ेंगे, शत्रु बढ़ेंगे। अगर लगन से वो सातवें भाव में गोचर कर रहा है तो वैवाहिक जीवन में परेशानी होगी, पार्टनरशिप के अंदर प्रॉब्लम होगी, विदेश यात्राएं आपकी असफल होंगी। तो आपको यही देखना है कि उस भाव से कैसे फल मिलते हैं और किस तरह के रिजल्ट आपको प्राप्त होते हैं। तो ये था, ये मैं आपको बता चुका था लास्ट वीडियो के अंदर। अब नेक्स्ट मैं आपको बताता हूँ चंद्रमा का गोचर, जो बहुत इंपॉर्टेंट है। ये भी बताते हैं कि दशानाथ से किन किन स्थानों पे जब चंद्रमा आता है तो शुभ फल करता है। इसका बड़ा सिंपल प्रोसेस है कि किसी भी कुंडली में मान लिया दशा चल रही है बुध की या दशा चल रही है शनि की, तो दशानाथ को लगन बना लीजिए। दशानाथ जिस राशि में है उसको आप लगन बना लीजिए। अब लगन बना के देखिए कि क्या जिस राशि में दशानाथ है उस राशि में चंद्रमा है, या जिस भाव में है उस भाव में उस दशानाथ की उच्च राशि है या मित्र राशि है या स्व राशि।
और किन किन भावों में? दशानाथ से पहले, तीसरे, पांचवें, छठे, सातवें, नवे, दसवें और ग्यारहवें भाव। यानी जिस भाव में दशानाथ है उस भाव में चंद्रमा हो या तीसरे भाव में चंद्रमा हो, लेकिन स्व राशि का हो या मित्र राशि का हो या उच्च राशि का हो, किसकी? दशानाथ की, दशानाथ की, ना कि चंद्रमा की। दशानाथ की उच्च राशि में गोचर कर रहा हो या दशानाथ की मित्र राशि का हो या दशानाथ की स्व राशि का हो, तीसरे भाव में हो, पांचवें भाव में हो, छठे में हो, सातवें में हो, नवे, दसवें और ग्यारहवें में हो, तो आपका काम बनेगा। क्योंकि नॉर्मली हम लोग ये पूछते हैं कि भाई आज हम लोगों का गवर्नमेंट का कुछ पेमेंट लेने जाना है, क्या हमारा गवर्नमेंट से काम बनेगा या नहीं बनेगा? तो आप क्या कर सकते हैं, तो छोटी दशा सिलेक्ट कर लीजिए। महादशा तो बड़ी होती है, साल की दो साल की होती है, फिर अंतरदशा भी साल छह महीने की होती है, फिर प्रत्यंतर दशा भी आपकी तीन महीने की हो जाती है, तो फिर उससे सूक्ष्म दशा आप ले आइए। तो सूक्ष्म दशा आप जो ले आएंगे वो कुछ दिनों की होगी। अब आपसे कोई कहता है जी मुझे परसों जाना है, मेरा काम बनेगा या नहीं बनेगा गवर्नमेंट से, तो मैं क्या करूं? तो उसको आप देखिए कि प्राण दशा, उसकी सूक्ष्म दशा कौन सी है, उसको लगन बना दीजिए। और उसको लगन बना के देन यू चेक कि जिस उस भाव से तीसरे, पांचवें, सातवें, नवे, दसवें और ग्यारहवें भाव में अगर चंद्रमा है और वहां पे उस दशानाथ की स्व राशि है, मित्र राशि है या उच्च राशि है, तो हंड्रेड परसेंट आपका काम होगा। तो हंड्रेड परसेंट आपका काम होगा, ये आप ध्यान रखिए। और चंद्रमा एक राशि में सवा दो दिन रहता है, ये भी आपको मालूम। ये फॉर्मूला आप समझ गए होंगे। ये फॉर्मूला आप किसी चीज में भी लगाइए, कोई क्वेश्चन कोई भी करता है कि जी मेरा ये काम बनेगा या नहीं बनेगा, तो उसके लिए आपको इसी फॉर्मूले का, इसी चीज का, चंद्रमा के गोचर का ही आपको यूज करना पड़ेगा। दूसरा क्या कहता है, जिस ग्रह की दशा या अंतर्दशा जा रही है, कोई भी ग्रह है, उसकी दशा हो, अंतर्दशा हो, प्रत्यंतर दशा हो, कोई भी दशा जा रही हो उसकी, यदि वह गोचर में गोचर में यदि वह अपनी नीच राशि में आ गया या शत्रु राशि में आ गया या सूर्य के समीप आने के कारण अस्त हो गया, तो ऐसी स्थिति में वो ग्रह कष्ट देगा। कहने का मतलब क्या है? कहने का मतलब ये है कि सपोज कीजिए कि आपकी शनि की अंतर्दशा है या शनि की महादशा है या शनि की प्रत्यंतर दशा है, और शनि आपकी कुंडली में पूर्ण योगकारी ग्रह है, शनि आपकी कुंडली में पूर्ण योगकारी ग्रह है, पूरा लगन में शनि पूर्ण योगकारी ग्रह होता है, आपको मालूम है। तो शनि आपकी कुंडली पूर्ण योगकारी ग्रह है और शनि की दशा आ गई, तो आप कहोगे कि यार मेरी तो शनि की दशा आ गई है और शनि मेरी कुंडली में पूर्ण योगकारी ग्रह है और अच्छी जगह प्लेस्ड भी है, तो मुझे बहुत अच्छे फल मिलने चाहिए। लेकिन आपको बहुत अच्छे फल नहीं मिल रहे। फल तो अच्छे मिल रहे हैं क्योंकि दशा तो मेन होती है, दशा के ऊपर ज्यादा डिपेंड करता है। ट्वेंटी परसेंट ही गोचर होता है खाली, एटी परसेंट तो दशा का फल ही होता है। गोचर तो सिर्फ कमी पेशी करता है फलों के अंदर। लेकिन आपको सौ रुपए मिलने चाहिए थे, लेकिन अस्सी रुपए मिल रहे हैं। ऐसा क्यों? ऐसा इसलिए कि गोचर में जिस ग्रह की अंतर्दशा या प्रत्यंतर दशा की हम लोग बात कर रहे हैं वो गोचर के अंदर पीड़ित हो गया है। गोचर में नीच राशि में हो गया है या शत्रु राशि में चला गया है या सूर्य के कारण अस्त हो गया है, वो प्रॉब्लम हो जाएगी। इसी के सेम विपरीत आपको लेना है कि मान लिया किसी ग्रह की अंतर्दशा चल रही है या प्रत्यंतर दशा चल रही है और वो दशा आपके लिए खराब, तो आपको वो सौ रुपया घाटा देने वाली है, आप मोटा मोटा ये समझिए। लेकिन यदि ग्रह वो गोचर में अच्छा है, शुभ ग्रहों से ग्रस्त हो गया, शुभ ग्रहों से युत हो गया या उच्च राशि को प्राप्त हो गया और उच्च राशि को प्राप्त होके शुभ ग्रहों से ग्रस्त होके वक्री हो गया, तो उस समय सौ रुपये का घाटा नहीं होगा आपको, अस्सी रुपये घाटा रह जाएगा आपका, कुछ फल आपको अच्छे मिलेंगे। तो कहने का मतलब ये है कि गोचर का बड़ा फर्क पड़ता है, लेकिन बीस परसेंट ज्यादा फर्क मत लगाना गोचर का। आप अगर आप गोचर नहीं भी देख पाते तो भी बहुत ज्यादा परेशान होने की आवश्यकता नहीं है, बट गोचर देख लेना चाहिए कि फलों में कुछ कमी पेशी आ रही है या नहीं आ रही। फल तो डिसाइड करना है अंतर्दशा को ही या प्रत्यंतर दशा को या महादशा को, इन्हीं को डिसाइड करना है, लेकिन गोचर ने वो फल आपको प्रोवाइड करना है। गोचर एज ए कोरियर बॉय काम करता है और फलों में थोड़ी बहुत कमी पेशी कर सकता है। तो फलों में कमी पेशी कैसे होती है? यदि ग्रह जिसकी दशा है वह गोचर में नीच राशि में हो, शत्रु राशि में हो या अस्त हो जाए तो ग्रहों के फलों में कमी आती है। या जिस ग्रह की अंतर्दशा या प्रत्यंतर दशा है वो अपनी स्व राशि में है, उच्च राशि में है, तो अच्छे फल मिल जाते हैं, फलों में अच्छा ही आ जाती है। उसके बाद क्या कहते हैं? उसके बाद कहते हैं कि गोचर में क्या क्या देखें। ये बड़ा इंपॉर्टेंट टॉपिक है। गोचर में हम लोगों को क्या देखना चाहिए। गोचर में हम लोगों को लग्नेश की स्थिति जरूर देखें। किसी भी कुंडली में जो हमारा लग्नेश है, लगन का स्वामी है, उसकी स्थिति को हम गोचर में जरूर चेक करें, कहीं वो पीड़ित तो नहीं। अगर लग्नेश की स्थिति गोचर में पीड़ित है और दशा चल ऐसी चल रही है जो पहले भाव को एक्टिव कर रही है, तो जाहिर है कि हेल्थ के इशू हो सकते हैं, आपको स्वास्थ्य में आपके खराबी हो सकती है।
तो ये आपको ध्यान रखना है। भावेश की स्थिति, जिस भी भाव की बात कर रहे हैं हम लोग, जिस भाव के रिजल्ट की बात कर रहे हैं, अगर सप्तम भाव के रिजल्ट की बात कर रहे हैं तो सप्तमेश की स्थिति, चौथे भाव के रिजल्ट की बात कर रहे हैं तो चतुर्थेश की स्थिति, तीसरे भाव के रिजल्ट की बात कर रहे हैं तो तृतीयेश की स्थिति, उनकी स्थिति को भी गोचर में हम लोगों को देख लेना चाहिए कि कैसा गोचर उनका है। अब वो गोचर कैसे देखें? ऐसी दशानाथ की स्थिति को देख लें गोचर में, आप कैसे देखें? चंद्रमा से गोचर देख सकते हैं आप। चंद्रमा का गोचर आपको मालूम है, वो पढ़ाया भी शायद मैंने आपको है, अगर नहीं पढ़ाया है तो मैं आपको आगे पढ़ा दूंगा कि चंद्रमा से गोचर कैसे देखते हैं। तो चंद्रमा से, जन्मकालीन चंद्रमा से सूर्य का गोचर यदि तीसरे, छठे, दसवें, ग्यारहवें भाव में हो तो वो अच्छा कहलाता है। जन्मकालीन चंद्रमा से गुरु का गोचर यदि दूसरे, पांचवें, सातवें, नौवें, ग्यारहवें भाव में हो तो वो गोचर अच्छा कहलाता है। तो ऐसे ही आप देख सकते हैं। तो इसी प्रकार से आपको लग्नेश की स्थिति देखनी है, सप्तमेश की स्थिति देखनी है, दशानाथ की स्थिति देखनी है कि दशानाथ जो है वो आपका गोचर में कैसा है, पीड़ित तो नहीं है, चंद्रमा से गोचर कैसा है उसका, अशुभ है या शुभ है। क्योंकि अगर चंद्रमा से उसका गोचर अशुभ है तो रिजल्ट अच्छे आते हुए भी आपको मानसिक शांति की प्राप्ति नहीं हो पाती, क्योंकि चंद्रमा मन का कारक है और कहते हैं चंद्रमा मन से जाता। इसी प्रकार आपको गुरु और शनि, ये दो ग्रह बहुत इंपॉर्टेंट हैं। गुरु ब्लेसिंग का कारक है और शनि कालखंड का कारक है, तो इनका आपके ऊपर आशीर्वाद होना बहुत जरूरी है। तो इनका गोचर भी चेक कर लेना चाहिए। अगर ये ग्रह भी गोचर में पीड़ित हो या चंद्रमा से गोचर इनका अच्छा ना हो तो भी परेशानी होती है। तो आशा करता हूं ये पॉइंट्स आपको समझ में आए होंगे। समझ में आए तो काइंडली लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा। इसके अलावा हम astrology classes स्टार्ट करने जा रहे हैं, जो लोग इंटरेस्टेड हैं वो दिए गए नंबर पर संपर्क कर सकते हैं। धन्यवाद। जय श्री कृष्णा। नमस्कार।